Hey guys, welcome and नमस्ते। अपने गार्डन में बीज और बटरफ्लाइज को बुलाना है तो Gaillardia के प्लांट को लगाना बहुत ज़रूरी हो जाता है। हमेशा यानी साल भर तक ये प्लांट बहुत आसानी से चल जाता है और कभी-कभी इससे ज़्यादा समय तक भी ज़िंदा रहता है। तीनों मौसम में इसे कोई प्रॉब्लम नहीं होती और सबसे ज़रूरी बात, ये सीड से बहुत आसानी से ग्रो हो जाता है। इन फ्लावर्स के मिडिल हिस्से में इनके सीड्स होते हैं। ये मैंने कुछ Gaillardia के प्लांट्स सीड से ही ग्रो किए हैं जिनमें अब फ्लावरिंग होना शुरू हो गई है। ये 2 से 3 रंगों में आता है, सफ़ेद, पीला और ये शेडिंग कलर, मतलब आजू बाजू पीला और बीच में ऑरेंज। आप जो ये प्लांट देख रहे हैं ये मेरा सबसे पहला और सबसे पुराना Gaillardia का प्लांट है। बहुत सारे फ्लावर्स इसमें हमेशा आते रहते हैं। मैं इसकी केयर भी लेती हूँ। जैसे जैसे फूल सूखते जाते हैं मैं उनको काट करके सीड्स कलेक्ट करती रहती हूँ। मैंने काफ़ी लंबे समय से इस प्लांट को देखा है कि ये बहुत आसानी से डेड नहीं हुआ है, बहुत आराम से चल रहा है। अब आप अगर इसे सीड से लगाना चाहें तो ये प्रोसेस अब बहुत इजी है। Gaillardia के फूलों को, मतलब Gaillardia के प्लांट को लगाने के लिए आप मार्केट से बाय करके लाए हुए फूलों से भी इसे ग्रो कर सकते हैं। बस इतना ध्यान रखिएगा कि वो फूल थोड़े साइज में बड़े हो। 2 से 3 दिनों तक आप उन फूलों को शेड में सुखा लीजिए। आजू बाजू की पंखुड़ियाँ गिर जाने पर जो बीज का हिस्सा होता है वो होते हैं इनके सीड्स। ये देखिए, मैं जो निकाल कर दिखा रही हूँ आपको हाथों से, ये इनके सीड्स हैं। एक कंटेनर में मट्टी ले लीजिए, कोकोपीट, कोई भी सॉइल मीडिया चलेगा, और उसके ऊपर आपको अपने ये सुखाए हुए सीड्स स्प्रेड करने हैं, सिर्फ स्प्रिंकल करने हैं और उसके ऊपर हल्की सी एक मिट्टी की लेयर बना के पानी दे दीजिए। कुछ ही दिनों में आपके Gaillardia के प्लांट्स जो है वो ग्रो हो जाएंगे। आप चाहें तो अपने Gaillardia के प्लांट्स रेगुलर गमलों के साइड में भी सीड्स को डालकर ग्रो कर सकते हैं। मैंने इसी मेथड से बहुत सारे फूलों के सूख जाने पर उन्हें कट करके अपने बहुत सारे गमलों में डाल दिया। मेरे पास छोटे छोटे बहुत सारे Gaillardia के प्लांट्स रेडी हो गए हैं। कुछ दिनों पहले मैंने इस कंटेनर में Gaillardia के सीड्स सो किए थे। सॉरी गाइज, मैं उसका वीडियो नहीं शूट कर पाई, बट इसकी सीडलिंग्स अब अच्छी तरीके से जर्मिनेट हो गई हैं। शुरुआती दौर में Gaillardia की सीडलिंग कुछ इस तरीके से नज़र आती है। मेरे प्लांट्स काफ़ी हेल्दी हैं और मैंने जो मीडिया यूज़ किया था, सॉइल मीडिया, वो लिया था नीम खली, वर्मी कंपोस्ट, सिंपल सॉइल और कोकोपीट, इन चारों का इक्वल रेशियो। अभी जैसे ही मेरे प्लांट्स थोड़े बड़े होंगे, 4-5 पत्तियों में डिवाइड हो जाएंगे, then मैं इन्हें दूसरे पॉट्स में शिफ्ट कर दूंगी। Gaillardia सीड से ग्रो करना बहुत आसान होता है, आप अभी भी कर सकते हैं। अगर आपके एरिया में बर्फ़ ना पड़ रही हो, इतनी ठंड ना शुरू हुई हो, तो आप इस प्लांट को ग्रो सीड से कर सकते हैं।
एक बार इसको लगाने के बाद आपके घर में ये प्लांट हमेशा बना रहेगा, कभी मतलब बहुत लंबे समय तक ये फ्लावरिंग करते रहता है अगर आप Gaillardia को अपने घर पे सीड से ग्रो करते हैं तो। सो गाइज, Gaillardia को सीड से ग्रो ज़रूर करें। मैंने अपने कुछ दूसरे कंटेनर्स में बहुत सारी Gaillardia की सीड्स डाल दिए थे, जिनके सपलिंग्स आप देख सकते हैं अच्छे से ग्रो हो रहे हैं। बहुत सारे कंटेनर्स में मेरे छोटे छोटे इसी तरीके से पौधे रेडी हो रहे हैं। So guys, thank you for watching my video.